नमस्कार दर्सको धार्मिक चमतकार में आप सभी का स्वागत है। जब एक कुत्ते के लिए युदिष्टर ने छोड़ दिया था स्वर्ग लोग का सुख जाने क्या कहती है कहानी। महा भारत युद्ध के उप्रांथ लगबख 36 साल बाद यदुवंसियों का नास हुआ। जब अर्जुन ने ये समाचा युदिष्टर को दिया तो ने बड़ा दुख हुआ। महा रिसी बेद ब्यास के कहने पर पाँचों बांडवों ने राजपाट का सुख छोड़ कर सासरीर स्वर्ग जाने का फैसला किया। युदिष्टर ने जाने से पहले ध्रश्टराष्ट के पुत्र और दुर्योधन के भाई युजरसु का अभिसेक या राजबिसेक किया और उसे हस्तिनपूर का राज़ा बनाया। फिर बे अपने चारों भाईयों को साथ लेकर हिमाले के और चल पड़े। सबसे पहले द्रोपती ने बदरीनास से आगे हिमाले की बरफ में प्रांत्याग दिये। आगे बढ़ते बढ़ते नकोल, सहदे, भीम और अरजुन भी ब्रह्मलोग प्रियान कर गए। धर्मराज युदिष्टर एक कुट्टे के साथ स्वर्ग लोग की और बढ़े जा रहे थे। आखिर चलते चलते वह स्वर्गी के द्वार तक जा पहुँचे। द्वार पाल ने धर्मराज युदिष्टर के लिए दरवज्या खोल दिया। धर्म राज ने कुट्टे को आदिश दिया, पहले तुम अंदर जाओ, नीच कुट्टर स्वर्ग लोग में कैसे जा सकता है, पहरेदारों ने उससे ये कहकर अंदर जाने से रोग दिया, धर्म राज ने कह, इस निरी ही प्राणी ने पर्थवी लोग से यहां तक मेरा साथ दिया है मैं इसे अकेला छोड़कर स्वर्ग लोग नहीं जाऊंगा इसके बाद स्वर्ग लोग के प्रमुक पहरेदार ने कहा यदि आप अपने तमाम पुन्यों के फल इस कुत्ते को देने तो ये स्वर्ग लोग भी जा सकता है युदिश्टर ने उत्तर दिया मैं अपने स साथ देने वाले इस निरी प्रानी को देने में अपना जीवन सार्थक मानता हूं ये सुनते ही स्वर्ग लोग के देपता धर्मराज युदिश्टर की जेजेकार कर उठे उन्हें सा सरीर स्वर्ग लोग में प्रभिस मिला इस तरह समानता के भाव की वज़े से युदिश झाल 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 झाल